Welcome to my channel learn with S T. दोस्तों this is the percentage part one session. इस सेशन में हम देखेंगे Rakesh yadav के class notes के video solution question number one to question number five. अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे, क्योंकि ऑलरेडी मैं इस चैनल पे पूरी की पूरी अर्थमेटिक कंप्लीट करा चुका हूं। सिर्फ थ्री टॉपिक रहते हैं, percentage, एसआई, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट। तो आप मेरे प्लेलिस्ट में वीडियो सेक्शन में जाके प्लेलिस्ट में आप जाके पूरी फोल्डर वाइज आप वीडियो देख सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल telegram पे ऐड नहीं हो पाए हैं तो आप मेरे चैनल फॉलो कर सकते हैं। मैं इसके लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा ताकि आप जाके वहां से जुड़ सके telegram चैनल पे, जहां पे मैं पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करता हूं। तो देर नहीं करते हुए हम स्टार्ट करते हैं। तो question number one, question number one क्या कर रहा है, जैसे देखो क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि अगर किसी संख्या का क्या इतना Percent उसी में जोड़ दिया जाए तो कितना बनता है, इतना बनता है। तो वास्तविक संख्या मैंने आपको देखो फॉर एग्जांपल मैंने आपको प्रीवियस वीडियो अगर देखे होंगे तो मैंने बोला था 25%, 25% का मतलब क्या, वन बाई तुम्हारा कितना होता है फोर। मैंने बोला था नीचे वाला जो होता है वो रियल नंबर होता है, रियल नंबर क्या कि वास्तविक नंबर, ठीक है, वास्तविक नंबर। और ऊपर जो होता है वो प्रतिशत रिजल्ट होता है, प्रतिशत रिजल्ट, ठीक है। तो जैसे देखो इस क्वेश्चन का, ये तो मैंने सिंपल एग्जांपल लिया था आपको। जैसे देखो क्वेश्चन कर रहा है कि, कि अगर किसी संख्या का इतना इसी में जोड़ दिया जाए, फॉर एग्जांपल सोलह सही टू अपॉन थ्री Percent है, मैंने बोला था इसकी फ्रैक्शन में करोगे तो कितना हो जाएगा तुम्हारा वन बाई सिक्स, ये मैं बता चुका हूं, अगर नहीं फिर एक बार रिपीट कर देता हूं। वन बाई थ्री कितना होता है, साढ़े सैंतीस सही वन अपॉन थ्री Percent. तो वन बाई सिक्स क्या होगा, वन बाई सिक्स, इसका अगर हाफ है तो इधर भी हाफ कर लो, हाफ करोगे तो कितना हो जाएगा सोलह सही, सोलह दूनी बत्तीस होगा ना, हाफ करोगे तो टू बाई थ्री, साढ़े तैंतीस सही वन बाई थ्री होता है तो सोलह सही टू बाई थ्री, इसका हाफ हो गया, यानी कि तुम्हारा ये हो गया। तो डायरेक्ट हम इतना, इसका डायरेक्ट हम ये लिखेंगे वन बाई सिक्स। अब देखो कोई क्वेश्चन करा कि अगर किसी संख्या का, ठीक है, अगर किसी संख्या का देखो, अगर किसी संख्या का उसी में जोड़ दिया जाए, मैंने बोला था ना यहाँ पे देखो नीचे वाला पार्ट जो होता है रियल नंबर होता है, रियल नंबर या इसको बोलते हैं वास्तविक नंबर, ठीक है। अब मैं बोल रहा हूं कि इसी संख्या का इसी में जोड़ दिया जाए, यानी कि इसमें जोड़ दिया जाए, यानी ऊपर वाले में जोड़ दिया जाए, तो टोटल कितना हो गया सेवन पार्ट। सेवन पार्ट के लिए वैल्यू क्या दी हुई है, देखो यहाँ पे सेवन पार्ट के लिए वैल्यू दी हुई है फोर नाइन फाइव सिक्स। जोड़ देने पे क्या बन रहा है, हमने जोड़ दिया छह एक सात, सेवन पार्ट की वैल्यू क्या दी हुई है फोर नाइन फाइव सिक्स, तो वन पार्ट की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन पार्ट की वैल्यू हो जाएगी सात से डिवाइड कर लो तो सात सत्ते उनचास, पांच जीरो और सात आठे छप्पन। वन पार्ट इतना। वास्तविक नंबर, वास्तविक नंबर सिक्स पार्ट है तो सिक्स पार्ट, नीचे वाला है सिक्स पार्ट, सिक्स पार्ट के लिए क्या है सात सौ आठ इंटू सिक्स, सात सौ आठ में छह करोगे तो कितना हो जाएगा बयालीस सौ अड़तालीस। यानी कि सिंपल यहां से भी कर सकते हो, छह पार्ट के लिए वन पार्ट के लिए इतना, तो छह पार्ट के लिए यहां से डायरेक्ट कर सकते थे क्या सिक्स इंटू सात सौ आठ, यानी सिक्स इंटू सात सौ आठ यानी कि बयालीस सौ अड़तालीस, ये तुम्हारा क्या हो गया आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि अगर किसी संख्या का इतना Percent इसी में घटा दिया जाए तो संख्या तो इतना बन जाता है। फॉर एग्जाम्पल तो वास्तविक संख्या ज्ञात करो। सिक्स सही टू अपॉन थ्री Percent का मैंने बताया था कि आपको वन बाई सिक्स सही टू अपॉन थ्री। देखो अगर अगर आप पढ़े होंगे तो डायरेक्ट पता चल जाएगा वन बाई पंद्रह को लिख सकते हैं सिक्स सही टू अपॉन थ्री Percent, ठीक है। अगर क्लियर नहीं है तो वो चीज मैं बताता हूं कि कैसे चीज आया है। जैसे देखो अगर वन बाई फाइव पता है, वन बाई फाइव कितना होता है, वन बाई फाइव अगर करोगे तो तुम्हारा ट्वेंटी Percent होता है। अगर वन बाई फिफ्टीन है, वन बाई फिफ्टीन है, इसका वन थर्ड है ना, वन थर्ड है, तो इधर भी वन थर्ड कर लो, ट्वेंटी इंटू वन थर्ड यानी कि twenty by twenty by three, twenty by three का मतलब क्या, सिक्स है टू अपॉन थ्री Percent, तीन छह के अठारह। तो ये तुम्हारा डायरेक्ट अब इतना डायरेक्ट करना पड़ेगा कि इसकी वैल्यू कितनी होती है वन बाई पंद्रह। अब देखो क्वेश्चन कर रहा है अगर किसी संख्या का मान लेते हैं हमारी वास्तविक संख्या कौन सी है, पंद्रह है, ठीक है, वास्तविक इसमें उसी में इसी में घटा दिया जाए, हमने घटा दिया, लो हम घटा दिया, घटाने का मतलब क्या माइनस, यानी पहले पंद्रह था एक कम कर दिया यानी कि चौदह, चौदह पार्ट की वैल्यू क्या तो बन क्या जाता है फाइव सिक्स सेवन जीरो। तो वन पार्ट, वन पार्ट क्या मतलब घट कटा लो, चौदह चौके छप्पन, चौदह पांच सत्तर, वन पार्ट इतना। तो वास्तविक संख्या कितनी है पंद्रह पार्ट है ना, तो पंद्रह पार्ट, तो पंद्रह इंटू चार सौ पांच, पंद्रह इंटू चार सौ पांच करोगे तो कितना हो जाएगा सिक्स जीरो सेवन फाइव, ये तुम्हारा क्या हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि अगर किसी संख्या का इतना Percent इसी में जोड़ दिया जाए तो चार सौ, तो तुम्हारा कितना बन जाता है, क्वेश्चन ये बन जाता है नौ सौ, ये तुम्हारा है नौ सौ, ठीक है। तो देखो इलेवन सही वन अपॉन नाइन Percent है। मैंने बताया था ना कि अगर इधर इलेवन है, देखो मैंने बोला था कि वन बाई नाइन हो तो इधर मैं लिखूंगा इलेवन सही वन अपॉन नाइन Percent, मैं अगर नाइन है तो इधर इलेवन लिखूंगा, ये भी याद करने का तरीका बताया था। तो ये तुमको देख के पता चल रहा होगा कि ये किसकी वैल्यू है वन बाई नाइन का। और क्या है किसी संख्या, इसी संख्या में किसी संख्या का इतना पर इसी में जोड़ दिया जाए, पहले क्या थी संख्या नाइन, अब उसमें जोड़ दिया जाए, अब जोड़ दिया जाए यानी जोड़ दिया जाए, जोड़ दिया गया तो कितना हो गया टेन पार्ट, टेन पार्ट का वैल्यू कितना दे नौ सौ बन जाता है। तो वन पार्ट, वन पार्ट कितना बन जाएगा, कैंसिल कर लो एक जीरो से एक जीरो यानी कि नाइनटी। लेकिन हमें क्या करना है वास्तविक संख्या, वास्तविक संख्या कितनी है नौ पार्ट है, तो नाइन पार्ट की वैल्यू कितनी हो जाएगी नब्बे इंटू नाइन, नब्बे इंटू नाइन का मतलब क्या हो गया तुम्हारा आठ सौ दस, ये तुम्हारा क्या हो जाएगा संख्या, वास्तविक संख्या, ये तुम्हारी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि अगर किसी संख्या को क्या में चौसठ जोड़ दिया जाए, किसी संख्या में चौसठ जोड़ दिया जाए तो संख्या का इतना Percent बन जाता है। अब देखो क्वेश्चन डिफरेंट आ गया, क्वेश्चन कर रहा है देखो मैं बोलता हूं वन फिफ्टी सेवन सही वन अपॉन सेवन Percent है ना, इसको आपको आपको नहीं समझ में आता कि ये कैसे किया हुआ है, देखो तो मैं आपको बताता हूं। देखो 157 सही वन अपॉन सेवन परसेंट है ना। यहाँ से देखो सेवन से देख के पता चल रहा है कि देखो अगर समझते होते तो वन बाई सेवन की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। वन बाई सेवन की वैल्यू तुम्हारी क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। जैसे देखो वन बाई सेवन की वैल्यू अगर नहीं समझ में आ रहा, चलो इतना भी मत करो, मैं बताता हूँ। वन फिफ्टी सेवन सही वन अपॉन सेवन परसेंट है ना, इसको मैं लिख सकता हूँ ऐसे हंड्रेड प्लस फिफ्टी सेवन सही one upon seven percent, hundred percent plus इतना। हंड्रेड परसेंट का मतलब क्या होता है वन, फ्रैक्शन में इसको वन लिखते हैं ना, क्योंकि हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट का मतलब क्या होता है हंड्रेड बाई हंड्रेड, यानी कि तुम्हारा कितना होता है वन। तो देखो वन ये हो गया, और फिफ्टी सेवन सही वन अपॉन सेवन परसेंट। अगर मैं बोलूं आपको, देखो वन बाई सेवन का मैंने क्या बताया था, वन बाई सेवन का मतलब चौदह सही, ठीक है। मैंने अगर तुमको अगर वन बाई सेवन पढ़े होगे तो मैं आपको बताया था, देखो चौदह सही टू अपॉन सेवन परसेंट बताया था। तो अगर क्वेश्चन कर रहा है, देखो ये कितना होगा, अगर मैं फाइव बाई सेवन करूं, अगर देखो संतावन है ना, तो संतावन के लिए क्या फोर बाई सेवन कर लूं, फोर बाई सेवन करूंगा तो संतावन से चौदह चौके छप्पन और चार दूनी आठ, यानी संतावन सही क्या बन जाएगा तुम्हारा वन बाई सेवन परसेंट बन जाएगा। देखो अगर फिर भी समझ नहीं आता तो one by seven, one by seven कितना होता है फोर्टीन सही टू अपॉन सेवन परसेंट। तो अगर फोर बाई सेवन मैं लिखता हूं तो फोर बाई सेवन चार टाइम्स मल्टीप्लाई करो तो चौदह चौके छप्पन सही चार दूनी आठ बाई सेवन परसेंट, लेकिन सात इसको भी कन्वर्ट करो, छप्पन तो है ही, सात को लिख सकते हो वन सही वन अपॉन सेवन परसेंट, यानी छप्पन एक कितना हो जाएगा संतावन सही वन अपॉन सेवन परसेंट। तो मैं इतना अब इसको लिख सकता हूं तुम्हारा क्या फोर बाई सेवन, तो फोर बाई सेवन यानी सात चार ग्यारह बाई सेवन, तो सात देखो तो इतना तुम्हारा ग्यारह बाई सेवन हो गया ना। तो हम इतना नहीं लिखेंगे हर बार, ये तो मैं आपको समझाने के लिए किया था कि इलेवन बाई सेवन, ये आपको डायरेक्ट लिखना पड़ेगा इलेवन बाई सेवन, इतनी कैलकुलेशन तो मैं आपको समझाने के लिए किया था। तो देखो इलेवन बाई सेवन है ना। अब क्वेश्चन क्या, क्वेश्चन क्या कर रहा है उसको देखो। क्वेश्चन कर रहा है कि अगर किसी संख्या का हमारा रियल संख्या नीचे होती है, किसी संख्या क्या, किसी संख्या में चौसठ जोड़ दिया जाए, हमने कितना जोड़ा यहां पे चार जोड़ा, चार की वैल्यू कितनी दी हुई है सिक्सटी फोर। यहां तक समझ में आ गया। यहां पे सात में कितना जोड़ा चार जोड़ा, चार जोड़ा तो कितना बन गया तुम्हारा संख्या बन जाती है इतना, यानी कि चार पार्ट किसके इक्वल है, कितना जोड़ा चौसठ। यहां तक समझ में आ गया। क्यों? क्योंकि देखो कितना एक्स्ट्रा ऐड किया, ये हमने संख्या ही ले लिया कि जो बन जाती है, तो ये इलेवन बाई सेवन होता है। तो हमने कितना जोड़ा चार, कितना जोड़ा चार के लिए कितना जोड़ रहे हैं इधर चौसठ, तो वन पार्ट के लिए कितना हो जाएगा चौसठ बाई चार, यानी कि चौसठ बाई चार का मतलब क्या हो गया सोलह चौके चौसठ, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कर रहा है, संख्या ज्ञात करो, तो संख्या कौन सा है सेवन पार्ट है, तो सेवन पार्ट के लिए क्या हो जाएगा सेवन पार्ट सोलह इंटू सेवन, सोलह इंटू सेवन का मतलब कितना हो गया एक सौ बारह। तो ये चीज तो मैं आपको समझाने के लिए इतना किया हूं, इतना आपको करना नहीं है, आप आसानी से क्वेश्चंस को कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि अगर किसी संख्या में 930 जोड़ दिया जाए तो संख्या इतना बन जाता है, ठीक है।
अगर किसी संख्या में इतना जोड़ दिया जाए, देख जैसे देखो 444 सही चार अपॉन नाइन परसेंट है। मैंने आपको इसको बोला था कि ब्रेक कर सकते हो, अगर बनाना पीरियड में हो तो four by nine percent break कर सकते हो, ठीक है। फोर बाई चौवालीस बाई चौवालीस, देखो एक सेकेंड यहाँ पे मिस्टेक हो रही थी कि 400 प्लस 400 परसेंट प्लस चौवालीस सही चार अपॉन नाइन परसेंट। अब ये बताओ, मैंने इसको 400 परसेंट का मतलब क्या होता है चार, चार सौ परसेंट का मतलब क्या होता है 400 बाई हंड्रेड, चार सौ बाई हंड्रेड का मतलब क्या हुआ चार। ये तो मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ। अगर देखो वन बाई नाइन पता है तो वन बाई नाइन मैंने बोला था ना यहाँ पे इलेवन से वन बाई नाइन होता है, लेकिन हमें चौवालीस चाहिए ना, चौवालीस कब होगा, यहाँ पे चार से मल्टीप्लाई करोगे तो यानी कि फोर बाई नाइन करोगे तो फोर बाई नाइन करोगे तो चौवालीस सही फोर बाई नाइन परसेंट मिल जाएगा। यानी ये किसकी वैल्यू है फोर बाई नाइन की। तो नौ चौके छत्तीस और चार चालीस, चालीस बाई नाइन। तो हम इतना ना कर करके इसकी वैल्यू डायरेक्ट हम लिखेंगे यहाँ पे 444 सही फोर बाई नाइन परसेंट का मतलब क्या होगा तुम्हारा चालीस बाई नाइन। ये तुम्हारी प्रैक्टिस से आ जाएगी, मैं तो ये तो समझाने के लिए क्या, नहीं तो हम डायरेक्ट यहाँ करेंगे। अब क्वेश्चन क्या करा है, किसी संख्या में, संख्या हमारी क्या है नाइन, संख्या में 930 जोड़ा जाए, इसमें कितना हमने जोड़ रहा है, इसमें कितना हम जोड़ रहे हैं भाई, बत, एक सेकेंड, मैं कितना जोड़, कितना ज्यादा है 40 में 9 घट करोगे तो ये वन थर्टी वन जोड़ रहे हैं, थर्टी वन की वैल्यू कितनी दी हुई है, थर्टी वन जोड़ रहे हैं ना, उसकी वैल्यू कितनी दी हुई है 930। यहां तक समझ में आ गया। तो वन पार्ट, वन पार्ट के लिए 31 में कर लो तो 30, वन पार्ट के लिए 30 हो जाएगा ना, इकतीस तिया तिरानवे होता है 30। लेकिन हमसे क्वेश्चन क्या कर रहा है, वास्तविक संख्या, वास्तविक संख्या कितना है नाइन पार्ट, यानी कि नाइन पार्ट, नाइन पार्ट के लिए क्या तीस इंटू नाइन, तीस इंटू नाइन का मतलब कितना हो गया दो सौ सत्तर। तो दो सौ, दो सौ सत्तर तुम्हारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप आसानी से कर सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, रियल में आपको हेल्प मिलती है, तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे मैं देता हूँ डेली Rakesh yadav के class notes के वीडियो सॉल्यूशन, ताकि आप बेटर अंडरस्टैंडिंग कर पाओ। Thank you, bye bye, मिलते हैं हम नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.